ठहरा सहमा उजड़ा हूँ, मैं यूपी का चेहरा हूँ। सबसे ज़्यादा हाथ मेरे, फिर भी मैं क्यों पिछड़ा हूँ? अब पढ़ लिख कर बेकार हुआ, दफ्तर दफ्तर फिरता हूँ। सच कहने पर जेल है अब, फिर भी मैं सच कहता हूँ। नमस्कार, सलाम। NewsClick के इस खास कार्यक्रम chunav chakra में आपका स्वागत है। मैं हूँ मुकुल सरल। सीएमआईई यानी centre for monitoring Indian economy के आंकड़ों के मुताबिक उत्तर प्रदेश में बेरोजगारी दर नवंबर 2021 में बढ़कर 4.8 प्रतिशत हो गई है। मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ कहते हैं कि वर्ष 2016 में प्रदेश में 17 प्रतिशत से अधिक बेरोजगारी दर थी, वही आज घटकर मात्र 4 से 5 प्रतिशत रह गई है, जबकि यह सच नहीं है। सच ये है कि मार्च 2017 में जब yogi जी ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी, उस समय यूपी की बेरोजगारी दर सिर्फ़ 2.4 प्रतिशत थी, जो कि अब बढ़कर नवंबर 2021 में 4.8 प्रतिशत हो गई है, यानी दोगुनी। दूसरा सच ये भी है कि बेरोजगारी दर के आंकड़े पूरी वास्तविकता को नहीं दिखाते, क्योंकि यह केवल उन लोगों को ट्रैक करती है जो काम करने के इच्छुक हैं, उन्हें नहीं जो काम मिलने की उम्मीद खो चुके हैं। उत्तर प्रदेश में बेरोजगारी का आलम इतना गहरा है कि लोगों ने काम की तलाश करना ही छोड़ दिया है, यानी उस कैटेगरी से ढेर सारे लोग बाहर हो गए हैं जिस कैटेगरी का इस्तेमाल बेरोजगारी दर निकालने के लिए किया जाता है, जबकि यूपी में डबल इंजन की सरकार है। साल 2017 में उत्तर प्रदेश का labour force participation rate 38 percent यानी 38 प्रतिशत था। यह घटकर अगस्त 2021 में 34 प्रतिशत पर पहुँच गया। लेकिन चुनाव में चर्चा सिर्फ़ हिंदू मुस्लिम और मंदिर की हो रही है। इसकी पूरी कोशिश की जा रही है कि पूरा चुनाव हिंदू मुस्लिम के इर्द गिर्द सिमट जाए, मगर आज का युवा शायद इस बात को समझ रहा है। सच यही है कि आज पूरे उत्तर प्रदेश में युवाओं में बेरोजगारी को लेकर ज़बरदस्त आक्रोश है। आपको लखनऊ, इलाहाबाद विश्वविद्यालय से लेकर बीएचयू तक एक ही स्वर सुनाई देगा। प्रदेश की राजधानी लखनऊ में शिक्षा भर्ती से जुड़े अभ्यर्थी करीब पाँच महीने से धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। पिछले दिनों लखनऊ में आंदोलनकारियों पर उत्तर प्रदेश पुलिस लाठियाँ भांजती नज़र आई।
aachar sanhita से पहले प्रदेश में 5 लाख रिक्त पदों को विज्ञापित कराने और रोजगार की गारंटी की मांग को लेकर लगातार आंदोलन हो रहा है। युवा पंचायतें हो रही हैं, रोजगार अधिकार अभियान चल रहा है, रोजगार अधिकार घोषणा पत्र जारी किया जा रहा है। इसी सब पर बात करने के लिए हम चलेंगे लखनऊ और इलाहाबाद, सॉरी प्रयागराज, युवा और छात्र नेताओं के पास। हमारे साथ लखनऊ में है छात्र संगठन आइसा के उत्तर प्रदेश के अध्यक्ष आयुष श्रीवास्तव। आइसा अन्य संगठनों के साथ मिलकर प्रदेश में युवा मांगे रोजगार अभियान चला रही है। इन लोगों ने यूपी चुनाव के लिए रोजगार घोषणा पत्र भी जारी किया है। आयुष जी, NewsClick में आपका स्वागत है।
Thank you so much.
क्या है आपका आंदोलन और क्या मांगे हैं?
पिछले कई महीनों से लगभग शुरुआत तो इसका एक साल पहले हो गया था, लेकिन ज़मीन पे जैसे काम करना हमारा जो छः सात महीने से हम लोग कर रहे हैं, हमारा UP Mange Rojgar अभियान चल रहा है। और UP Mange Rojgar अभियान की ज़रूरत क्यों पड़ी और उसका क्या स्वरूप है? क्योंकि हम यहाँ मौजूदा समय में देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में बेरोजगारी का जो स्तर है, मतलब शायद अपने सबसे बुरे दौर से उत्तर प्रदेश बेरोजगारी के मामले में चल रहा है। और उसका उदाहरण इस बात से हम देख सकते हैं कि पिछले पाँच साल में जिस तरीके से सरकार ने रोजगार के प्रति अपनी नीतियाँ जो अपनाई हैं, जिस तरीके से लगातार परीक्षाओं में घोटाले हो रहे हैं, अगर परीक्षाएँ हो जा रही हैं तो नियुक्तियाँ नहीं हो रही हैं, उसका सबसे बड़ा उदाहरण इस बात से है कि लगभग जब पाँच साल पहले yogi सरकार जब आ, सत्ता में आई थी तो सरकारी कर्मचारियों की संख्या साढ़े सोलह लाख, सोलह दशमलव पाँच लाख थी, जिसकी अभी संख्या सरकारी कर्मचारियों की पिछली रिपोर्ट में हमें देखने को मिल रहा है मात्र सोलह लाख है। मतलब आपने कोई नई भर्तियाँ तो ली नहीं, परीक्षा घोटाले सो अलग हुए, ऊपर से जो पहले से जो चली आ रही थी भर्तियाँ या पहले जितनी संख्या थी अब उससे भी कम हो गई है। उसी तरीके से लगातार हम देख रहे हैं परीक्षाओं में घोटाले, इनकी सरकार रहते हुए yogi आदित्यनाथ का सरकार जब से है, हम ये देख रहे हैं कि 24-25 में से 16 के 16 पेपर लीक हो जा रहे हैं। पिछले दिनों हमने ये देखा कि यूपी टेट का पेपर लीक हो गया, जिससे 21 लाख जो स्टूडेंट्स हैं, जो एस्पिरेंट्स हैं, जो दिन रात तैयारी करते रहते हैं, उनके भविष्य के साथ कैसे खिलवाड़ हुआ है। और ये कोई पहला घटना नहीं था। और मतलब अगर 16 के 16 16 पेपर लीक हो रहे हैं तो इसमें एक बड़ा शक का बात है कि क्या ये बिना सत्ता के संरक्षण के बिना हो रहा है, क्योंकि जब पेपर लीक होता है तो कहीं ना कहीं उसमें हमें भाजपा के नेता लिप्त नजर आते हैं, जैसे यूपी टेट के पेपर में हुआ। उसी तरह सेम उसके कुछ दिनों पहले मेरे ख्याल से 28 नवंबर का यूपी टेट का है, ये अगस्त में पेट का पेपर भी लीक हुआ था इसी तरीके से।
आए दिन पेपर लीक हो रहे हैं। इलाहाबाद में लगातार जो इलाहाबाद शहर जो छात्रों की तैयारियों मतलब परीक्षाओं की तैयारी के लिए एक शहर माना जाता है, अब वहाँ हम आए दिन क्या खबर सुनते हैं? वहाँ हम आए दिन ये खबर सुनते हैं कि छात्र लगातार आत्महत्याएँ कर रहे हैं। इस तरह का भयावह स्थिति हो गया कि हर दूसरे तीसरे दिन वहाँ से एक ना एक ऐसी खबर आ जाती है। वहाँ का ये नैनी पुल अब वो एक तरीके से स्टूडेंट्स के लिए सुसाइड स्पॉट सा बनता जा रहा है, ये एक तरीके से वहाँ स्थिति आ गया है। सेम उसी तरीके से आ, yogi सरकार के ही कार्यकाल के दौरान एक राजीव कुमार कमेटी ने एक रिकमेंडेशन दिया था। राजीव कुमार कुमार कमेटी का ये रिकमेंडेशन था कि दस हजार जो प्राथमिक विद्यालय हैं उन्हें बंद कर दिया जाना चाहिए। क्यों बंद कर दिया जाना चाहिए? क्योंकि उन विद्यालयों में 30 या 30 से कम छात्र हैं। मतलब जहाँ पे जिन पे आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए था, जहाँ पे आपको फोकस करना चाहिए था, शिक्षा अच्छी पहुंचानी चाहिए थी, आपने अपना हाथ वहाँ से पीछे खींचते हुए दस हजार स्कूलों को बंद कर दिया। दस हजार स्कूल बंद करने से अगर हम ये अनुमान लगाते हैं कि एक स्कूल में पाँच अध्यापक पढ़ाते हैं और एक ग्रेड डी के भी वहाँ कर्मचारी होते हैं, तो पचास हजार आपने तो ऐसे ही पद खत्म कर दिए अध्यापकों के। और उसी आधार पे आपने लगभग दस हजार ग्रेड डी वाले लोगों के पद खत्म कर दिए। सिमिलरली इसी तरीके से आंकड़े बहुत सारे हैं, लेकिन हमारा यही कहना है कि लगातार ये सरकार आंकड़ों में उलझाने का काम करती है। हमारा ये कहना है कि 2017 में जब ये सरकार आई थी, इस वादे के साथ आई थी कि 70 लाख रोजगार युवाओं को देगी। ये इसके संकल्प पत्र में था, मैनिफेस्टो तो उसको क्या कहें, लेकिन 70 लाख की जगह अब जब चुनाव करीब आ गया है तो साढ़े चार लाख का ये पूरे प्रदेश में प्रचार प्रसार हो रहा है। आज आप लखनऊ आके देखेंगे तो आप हर कोने में आपको साढ़े चार लाख का दिखेगा, मतलब 70 लाख का वादा था, साढ़े
जी, लखनऊ ही नहीं, जी लखनऊ ही नहीं, लखनऊ से लेकर दिल्ली तक आप ये समझिए कि साढ़े चार लाख युवाओं को रोज़गार दिया, ये इसका बहुत प्रचार है और अखबार और टेलीविज़न पर तो हर समय है। तो मैं ये पूछना चाह रहा हूँ आपसे, एक तो वैकेंसी निकल नहीं रही है, वैकेंसी निकल रही है तो भ्रष्टाचार हो जाता है, पेपर लीक हो जाता है, तो रोज़गार अब जो क्या आपको लग रहा है कि आप जो इतने दिनों से आंदोलन कर रहे हैं, इस चुनाव में रोज़गार एक मुद्दा बनता हुआ नजर आ रहा है आपको?
अभी तो बिल्कुल बनता हुआ नजर आ रहा है। ये इस बात का कहीं ना कहीं हमें बहुत पहले से अंदाजा था कि अगर अब इस समय छात्रों ने, युवाओं ने कुछ नहीं किया तो भाजपा उन्हीं एजेंडों पे चुनाव को ले जाएगी जिस पे हमेशा ले जाके चुनाव कराना चाहती है, जो है सांप्रदायिक ध्रुवीकरण। और इन सब के बीच में जो आम जीवन से जुड़ा हुआ सीधा सवाल है, चाहे वो स्वास्थ्य सेवाओं का सवाल हो, चाहे शिक्षा का, रोजगार का सवाल हो, वो हर बार पीछे छूट जाता है। तो इस बार इस बार बड़ा सुनियोजित तरीके से सारे छात्र संगठन और उसमें खास करके जितने आंदोलनरत जो अभ्यर्थी हैं, वो चाहे उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती वाले हो गए, नई शिक्षक भर्ती वाले हो गए, आपके यूपी टेट और यूपीएसआई जितने भी हैं, ये सब हम लोगों ने मिलके आपस में तय किया कि अब हम एक कॉमन मंच पे आएँगे, कॉमन प्लेटफॉर्म पे आएँगे। UP Mange Rojgar अभियान हम लोगों ने चलाया।
और ये पिछले कई महीनों से हम लोगों ने दर्जनों भर से ज्यादा जिलों में हम लोगों ने जा जाके सभाएं की हैं, सम्मेलन किया है। लखनऊ में हुआ है, इलाहाबाद, बनारस, गोरखपुर, सीता।
तो कैसा रेस्पॉन्स मिल रहा है युवाओं का? कैसा रेस्पॉन्स मिल रहा है?
रिस्पॉन्स छात्रों रिस्पॉन्स छात्रों युवाओं का बहुत अच्छा मिल रहा है, खास करके जो जहां पे भी छात्र प्रिपरेशन कर रहे हैं, ऐसे खास करके शहर इलाहाबाद हो गया, जो बनारस हो गया, लखनऊ, यहाँ पे तो रिस्पॉन्स ऐसा है कि खास करके लखनऊ का जैसे हम बताएं, लखनऊ की सड़कें पिछले कुछ महीनों से लगातार इस बात का गवाह है। अगर yogi सरकार ये कहती है कि यहाँ बहुत रोजगार है, तो पिछले कई महीनों से इस बात की गवाह है लखनऊ की सड़कें कि रोजगार की क्या भयावह स्थिति है, बेरोजगारी की, आए दिन प्रोटेस्ट हो रहे हैं और वो प्रोटेस्ट का जो कोऑर्डिनेशन।
अच्छा, आपने कहा, आ, मैं रोकूंगा आपको, कि आपने कहा कि रोजगार या रोजगार नहीं तो बेरोजगारी भत्ते की भी मांग आप लोग कर रहे हैं।
जी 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 जी। आ, हमारी उसमें मांगे हैं कि हमारा जो अनुमान है कि तमाम जो प्रोफेसर्स हैं, तमाम जितने एक्टिविस्ट हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं, जो रोजगार का आंदोलन लंबे लंबे समय चला रहे हैं, हम लोगों ने बैठा और ये समझा कि लगभग 25 लाख पद ऐसे हैं प्रदेश सरकार के पास जिन पे वो भर्तियां ले सकती है, ठीक है। और अभी यूनेस्को का एक रिपोर्ट आया है, शायद तीन दशमलव तीन लाख प्राथमिक शिक्षा और उच्च शिक्षा जो विद्यालय है वहां पे पद मतलब शिक्षकों की जरूरत है। इस प्रकार से तमाम जगह जहां भर्तियां होनी चाहिए वहां पे भर्तियां लेनी चाहिए। दस हजार बेरोजगारी भत्ते की हम लोग मांग कर रहे हैं। हम लोग मांग कर रहे हैं कि शहरी रोजगार कानून बनाया जाए। उसी तरीके से हमारा जो एक मुख्य मांग ये भी है कि हम लोग ये देखते हैं कभी यूपीएससी, आईएएस के ये सब पेपर तो लीक नहीं होते हैं, आईआईटी, एम्स के पेपर तो लीक नहीं होते हैं, ये यहीं पे यूपी में ऐसा क्यों हो रहा है, पेपर लीक हो रहा है। तो हमारा मांग है कि एक जॉब कैलेंडर लाया जाए। उस जॉब कैलेंडर में जैसे यूपीएससी के तर्ज पे होता है कि तारीख पहले से तय हो, उसका इंटरव्यू कब होगा, उस परीक्षा की तारीख क्या होगी, उसके आधार पे इस तरीके से।
जी, एक मिनट मैं रोकूंगा अब आपको। तो पक्ष नहीं, यानी सत्ता पक्ष नहीं तो विपक्ष के सामने भी आप ये मांगे रख रहे होंगे, क्या कुछ उम्मीद लग रही है वो लोग अपने एजेंडे में से ले रहे हैं?
बिल्कुल, अभी मतलब एक तरीके से जो प्रेशर ग्रुप्स होते हैं, हम लोग उसके तरह का काम करने का प्रयास कर रहे हैं। और तमाम जो राजनीतिक पार्टियां हैं, अभी हमें जहां पे एक, एक समय को लग रहा था क्या ये बेरोजगारी का मुद्दा बनेगा भी कि नहीं बनेगा, उसमें आम आदमी पार्टी की तरफ से ये दिख रहा है कि वो रोजगार को एक मुद्दा बनाने का प्रयास कर रहे हैं। जहां पे एक समय था शायद akhilesh यादव जी बहुत नाम नहीं ले रहे थे ये रोजगार के मसले पे, अब वो बेरोजगारी पे अपनी चुनावी रैलियों में बात करते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि कई पार्टियां अभी इस पे अपना रुख नहीं साफ कर रही है, लेकिन हमारा यही कहना है कि चाहे आप चुनाव जीत भी जाएं, लेकिन आप एक तरीके से जो विश्वास है छात्रों का, युवाओं का, उसको जीतने में आप तभी सफल होंगे जो इतना मांग कर रहा है उत्तर प्रदेश का छात्र और युवा, जो इतनी शिक्षा में गड़बड़ी हो रही है, जो रोजगार की स्थिति बनी हुई है, अगर आप उसको कंसिडर नहीं करेंगे तो एक तरीके से आप विश्वास खोते जा रहे हैं। आपके चुनावी एजेंडों में आप एक तरीके से।
तो आज जी हम इसी मुद्दे पर अभी इलाहाबाद भी बात करने छात्र नेता के पास जाएंगे। फिलहाल आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
अब चलते हैं इलाहाबाद। प्रदेश के प्रतियोगी छात्रों के सबसे बड़े केंद्र इलाहाबाद में नौजवान पिछले चार महीने से लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। युवा मंच इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहा है। आज हमारे साथ हैं युवा मंच के संयोजक राजेश सचान। राजेश जी, NewsClick में आपका स्वागत है।
नमस्कार।
सबसे पहला सवाल यही कि युवा मंच क्या है, इसकी क्यों जरूरत पड़ी और इसका आंदोलन क्या है?
देखिए, युवा मंच का जो गठन है, तो युवाओं की जो आकांक्षा है, सबसे बड़ी जरूरत तो उनका रोजगार का आज प्रश्न है। तो रोजगार का जो अधिकार का प्रश्न है, गरिमापूर्ण रोजगार मिले, ये हर नौजवान को सरकार गारंटी करे, इसके लिए ये इसका गठन किया गया है। लेकिन इसके साथ ही साथ शिक्षा और रोजगार के साथ ही साथ जो सामाजिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक मुद्दे हैं, जो लोकतंत्र का सवाल है, इन मुद्दों पर भी लगातार जो युवाओं की भूमिका हो सकती है और उसके लिए हम लोग प्रयास कर रहे हैं और हस्तक्षेप करते रहे हैं। जैसे हाल के दिनों में साल भर जो किसान आंदोलन चला, इसमें भी हम लोगों ने हिस्सेदारी की।
तो रोजगार का जो सवाल है उसको लेकर किस तरह का आंदोलन इलाहाबाद और आसपास या प्रदेश में देख रहे हैं आप?
देखिए, रोजगार के जो प्रश्न है, तो पिछले दिनों 2014 में एक बड़ा मुद्दा बना था और उस समय आप जानते हैं कि वैश्विक मंदी थी और मनमोहन सरकार के विरुद्ध एक बड़ा आंदोलन था जिसमें रोजगार का भी संकट उभरा था। तो उन परिस्थितियों में प्रधानमंत्री के भाजपा के कैंडिडेट उस समय थे modi जी ने आह्वान किया था कि रोजगार के सवाल को हम हल करेंगे, दो करोड़ रोजगार देने का वादा किया गया था। लेकिन दुर्भाग्य से ऐसी नीतियां इन सात वर्षों में देश में लागू की गई, आप सब लोग जानते हैं, उसमें निजीकरण से लेकर के जो भी नीतियां हैं, जिससे जो आंकड़े उपलब्ध हैं, सात करोड़ रोजगार विभिन्न क्षेत्रों में सरकारी, प्राइवेट, स्वरोजगार, खेती किसानी सब मिला करके सात करोड़ रोजगार खत्म हो गए हैं। ऐसी स्थितियों में एक बहुत ही लोगों में आक्रोश है और इन स्थितियों में उत्तर प्रदेश में भी रोजगार का आंदोलन चल रहा है। और इसमें सबसे जो अभी बर्निंग इशू है वो प्रश्न है जो भर्ती परीक्षाएं हैं, जो वादा किया गया था 2017 में।
UP Election में कि पारदर्शी भर्ती की जाएगी और जितने भी रिक्त पद हैं प्रदेश में उन सभी को भरा जाएगा। लेकिन ये देखा जा रहा है कि हवा हवाई घोषणाएँ और प्रचार तो जारी है, पाँच लाख से ज्यादा पद प्रदेश में खाली हैं और इन खाली पदों को भरा नहीं जा रहा है। लगातार हम लोग चार महीने से धरना प्रदर्शन, रोजगार आंदोलन के माध्यम से आवाज उठा रहे हैं। लखनऊ में अभी 28 तारीख को युवा पंचायत की गई। इसके पहले भी 9 अगस्त को हम लोगों ने लखनऊ में बड़ा प्रदर्शन किया था इको गार्डन में, और उसके पहले 24 फरवरी को एक बहुत बड़ा प्रदर्शन इलाहाबाद में हुआ था, जिसमें हमारे पदाधिकारियों को मुझे जेल भेज दिया गया था। लेकिन आज तक उत्तर प्रदेश की सरकार सिवाय प्रचार के जो फर्जी आंकड़ों पर आधारित है, इनका कोई आधार नहीं है और कोई भी ठोस कदम ना तो रिक्त पदों को भरने के मामले में कर रही है और ना वो रोजगार के सृजन के मामले में कर रही है।
सरकार समर्थकों का कहना है कि सरकार भाई सबको तो सरकारी नौकरी नहीं दे सकती, इतने तो पद है नहीं, तो फिर ये क्यों आंदोलन है?
नहीं, ये आंदोलन तो बेसिकली अभी जो जो हलचल है, जो लगातार धरना प्रदर्शन हो रहे हैं, इस आंदोलन का केंद्र बिंदु तो सरकारी नौकरी का है, ये सही बात है। लेकिन हमारा जो पूरा युवा मंच का आंदोलन है, ये सिर्फ सरकारी नौकरी तक सीमित नहीं है। सरकारी नौकरी के लिए इसलिए आंदोलन है, इसके बारे में इन्होंने एक कमिटमेंट किया था, वादा किया था। और उसके बारे में हम बता दें कि प्रदेश में जो साढ़े चार लाख सरकारी नौकरी का दावा किया जा रहा है, उसकी सच्चाई ये है कि प्रदेश में करीब जब yogi सरकार सत्ता में आई तो 16 लाख कर्मचारी थे और जो सरकारी आंकड़े उपलब्ध हैं, और आज की तारीख में करीब 15 लाख कर्मचारी हैं। लिहाजा जो शिक्षा मित्र मित्र समायोजित थे एक लाख सैंतीस हजार सहायक अध्यापक के बतौर, और उनकी बरखा, वो बर्खास्त हुए और जो सेवानिवृत्त हुए उनकी तुलना में एक लाख कम भर्ती की गई है। तो ये भर्तियाँ बेहद कम है और जो बैकलॉग है प्रदेश में वो एक लाख बढ़ गया पहले की तुलना में। ये स्थिति पैदा हुई है। तो जहाँ तक रोजगार के समग्र प्रश्न की बात है तो उसमें किसी भी तरह का रोजगार हो, स्वरोजगार हो, खेती किसानी का प्रश्न हो, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री हो या जो भी हो, <laughs> वो जुड़ा हुआ है नीतियों से और इसमें जो सरकार का दायित्व है वो अर्थव्यवस्था से जुड़ा हुआ है। सरकार का दायित्व है कि इस तरह से नीतियाँ बनाए कि हर युवा को, हर नागरिक को ये सम्मानजनक गरिमापूर्ण रोजगार मिल सके। इस दायित्व से सरकार भाग नहीं सकती है। ये कारपोरेट विजन है जिसमें कहा जा रहा है कि युवा सरकार नौकरी नहीं दे सकती है, ये कर सकते हैं, ये सब बहानेबाजी है और ये संभव है।
जी।
अर्थव्यवस्था जब बताया जा रहा है कि मजबूत हो रही है तो उसकी दिशा का प्रश्न है, दिशा गलत है।
जी, बहुत अच्छी बात आपसे रही। रोजी रोटी का सवाल चुनाव में बने, इससे बढ़िया बात क्या हो सकती है। फिलहाल इस बातचीत के लिए शुक्रिया।
धन्यवाद, नमस्कार।
तो आपने देखा कि युवा अपने हक, अपने रोजगार के लिए डट गए हैं। यही वजह है कि बीजेपी ने अपनी तोप का मुंह अब काशी अयोध्या के बाद mathura की तरफ कर लिया है, क्योंकि उसे शायद लगता है कि राम के बाद अब कृष्ण ही उसका बेड़ा पार करेंगे। यही वजह है कि अब बीजेपी सांसद के सपने में भगवान कृष्ण आ रहे हैं और yogi जी को mathura से चुनाव लड़ाने की बात कर रहे हैं। मतलब ये कि बीजेपी ने अब राम के बाद कृष्ण के नाम पर ध्रुवीकरण की ठानी है। इसके अलावा सुल्ली ऐप, बुल्ली ऐप, अधर्म संसद सब इसी हिंदू मुस्लिम के लिए है, यही सांप्रदायिकता के लिए है। इसलिए चुनाव तक बेहद सावधान रहने की जरूरत है, क्योंकि जो सरकार अपने अवाम को रोजी रोटी देने में नाकाम रहती है उसे धर्म और मंदिर के पीछे छिपने के अलावा कुछ नहीं सूझता। खैर, नया साल है तो मुबारक। कुछ इस तरह कि नहीं कुछ भी बदलता है कैलेंडर के बदलने से, नहीं कुछ भी बदलता है कैलेंडर के बदलने से, नज़र बदले नज़रिया भी, नज़ारा खुद बदलता है। कहा किसने कि मौसम ही बदलते हैं यहाँ पर बस, ज़रा मिलकर करो कोशिश, ज़माना भी बदलता है। धन्यवाद, शुक्रिया।